Coast Lines, इंडिया के Physiographic Division का एक Integral Part जिसके अपने कुछ distinct characteristic features हैं इन Coast Lines का इंडिया के Geography, Climate, Economy और Culture पर considerable impact पड़ता है और ये Coast Lines इंडिया के Security, Trade and Commerce और Cultural Well-Being के लिए भी काफी important है आज के इस वीडियो में हम इंडिया के इन ही Coast Lines को डीटेल में explore करेंगे और उनके formation, causes, factors, reliefs और impacts etc. को समझने की कोशिश करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों हमारा देश इंडियन ओशन में काफी strategically located है इंडियन पेनिंसुला के एक ओर आप देखोगे कि Bay of Bengal है जो इंडियन ओशन को South East Station countries से connectivity का scope देता है और वहीं इसके दूसरे ओर है Arabian Sea जिसके थुरू इंडिया आसानी से अरब countries और सेच कैनाल के थुरू European countries को access कर सकता है अपनी इसी strategic geolocation की वज़े से इंडिया का coastline का significance बढ़ जाता है इंडिया के total coastline की length की बात की जाए तो ये 7516 km लंबी है जिसमें इंडियन में लैंड का coast जो है इसकी length है 6100 km और इसके island coast भी है और उसकी लंबाई आती है 1400 km इंडियन coastlines total 13 states और UT से होकर पास होती है ये ऐसे 9 states और UT से हैं जैसे की गुजरात, महारास्टरा, गोवा, करनाटका, केरला, तमिल नाडू, आंधरप्रदेश, ओडिशा और वेस्ट पहंगॉण और इसके लावा चार union territories मी हैं इन सभी states में गुजरात, state सबसे लंबा coastline शेयर करता है अब बात अगर इंडियन coastline के नीचर की की जाए न तो इंडियन coastline का एक बहुत बड़ा पार्ट स्ट्रेट और रेगुलर नीचर का है जिसके कारण यहाँ natural ports का scope बहुत कम हो जाता इन coastline का formation क्रिटेशियस पीरिट के दौरान गुंडवाना लैंड के falting से हुआ था और यही कारण है कि यह coastline जादा तर freight है खैर, इंडियन coastlines को हम further study करने के लिए तीन भागों में classify कर सकते हैं जिसमें सबसे पहला पार्ट है eastern coastline दूसरा आप यहाँ पर western coastline देख सकते हैं और इसमें कुछ island coastlines हैं यहाँ पर और इसलिए island coastlines भी एक इसका major part बनता है इंडिया का eastern coastline eastern ghat और bay of bengal की beach located है इसके extent की बात की जाए तो यह Indian peninsula के east में गंगा डेल्टा से कन्या कुमारी तक stressed है इस coast के कई सारे prominent peninsular rivers जैसे की महानदी, कुदावरी, कावेरी, etc डेल्टा का निर्मान करती है साथ ही चिलका लेक और पुलिकट लेक जैसे लगून्स इस coast को और भी divers बनाते हैं इस coastline में बहुत सारे डेल्टास located होने के कारण इसे coastline of emergence कहा जाता है coast of emergence वो cost होते हैं जिनकी या तो height बढ़ रही हो या फिर sea level घट रहा हो इंडिया के eastern coast के case में इसकी height बढ़ रही है तो आप सोचे होंगे कि ये क्यों हो रहा है आखिर जैसे कि हमने पहले भी बताया कि इस coast से होकर बहुत सारे rivers वे और Bengal में drain हो जाते हैं और ये rivers long distance travel करते हुए अपने साथ बहुत ज़ादा silt लेकर आते हैं और इसे coastline पर जमा कर देते हैं इसी aluvial load से eastern coast की height बढ़ रही है और जिसकी वज़े से इसे coast of emergence कहा जाता है इंडिया की eastern coastline natural harbors के लिए बिल्कुल भी suitable नहीं है और यहाँ एक ही major port है और उसका नाम है Wysak port जो की अपने आपने एक artificial port है regional classification की बात की जाये तो इस coastline को तीन भागों में divide किया जा सकता पहला है उतकल coast आपने अपने national anthem में सुना होगा ना जराविड उतकल बंगा यह वही उतकल coast है ओडिसा का coastline उसके बाद आता है आंधरा coast जो आंधरप्रदेश के coastline को refer करता है और फिर सबसे last में तीसरा और सबसे major part है वो है कोरोमंडल coastline कोरोमंडल coastline में पूरा तमिल नाडु का coast और आंधरप्रदेश का कुछ coast शामिल है समिल नाडु में कोरोमंडल coastline को पायन घाट के नाम से भी जाना जाता है इस्टन coastline के बाद अब बात करते हैं विस्टन coastline इंडिया की विस्टन coastline नौर्थ में गल्फ ओफ खंबाट से south में Cape of Cameron तक extended है पूरा विस्टन coast क्रीक्स और इस्चुरीज जैसे चीजों से भरा हुआ है लेकिन यहां डेल्टा लगभग ना के बराबर पाया जाता है इस coastline पर नर्मदा और तापी द्वारा बनाया गया इस्चुरीज सबसे मेजर इस्चुरीज है इस coastline को भी regional लेवल पर तीन पार्ट्स में ही डिवाइट किया गया है पहला है कॉंकन कोस्ट नौर्थ में गुजराच से लेकर south में गोवा तक extended कॉंकन कोस्ट का formation गुंडवाना लैंड के submergence के कारड़ हुआ था और इसी वज़े से इसे coast of तब मर्जिंस भी कहते है इसी वज़े से पूरे इंडियन कॉस्ट लाइन में ये coast natural harbor के लिए सबसे ज़ादा suitable है दूसरा है करनाट का कॉस्ट जो करनाट का कॉस्ट लाइन को रिफर करता है और मैंगलोर पोर्ट करनाट का कॉस्ट लाइन पर सबसे लेगून, marshland black water जैसी चीज़ों के लिए जाने जाए चलिए अब रुख करते हैं हमारे islands की दोस्तों आपको जानकर हरानी होगी की इंडिया के पास छोटे बड़े कुल मिला कर हजार से भी जादा islands है इंडिया के island coastlines की लंबाई 1400 km है जो इंडिया की exclusive economic zone यानि की EEZ को expand करती है exclusive economic zone उस maritime zone को कहते हैं जिसके resources पर एक particular country का right होता है किसी country के coastline से 200 nautical miles तक extended reason को EEZ वाना जाता है exclusive economic zones United Nations Conventions on the Law of Sea यानि की unclosed के according गवन किया जाता है इंडिया के islands coastline में ये अंडमान निकोबार island और लक्षदी ये दो major islands हैं जिसके extensive coastline इंडिया को Indian Ocean में EEZ के formation में एक strategic advantage प्रोवाइट करते हैं इसके अलावा ये islands coastline tourism, mariculture, fisheries, etc. के लिए भी काफी significant है दोस्तों हम coast की significance को often underrated resource की तरह treat करते हैं जबकि देखा जाये तो असल में इनकी significance इंडिया के economic, strategic और security interest के लिए काफी जादा important है इंडिया की ये 7,000 km से भी जादा लंबी coastline इंडिया को maritime strategic advantage तो देता ही है लेकिन इसके अलावा इंडिया के diplomacy, geopolitics और security के लिए भी काफी जादा important है साथी ये coastline देश के लिए tourism, mariculture, fisheries, etc. के form में additional revenue भी generate करता है इनी coastlines के कारण coastal states के लाखों लोगों को रोजगार मिलता है जिसे की state और country दोनों के GDP में हम growth देख सकते हैं इंडिया के coastal geography, climate change और global warming के लिए भी काफी crucial है Coast में located mangroves और coral reef ना केवल coast को cyclonic storm से बचाते हैं बलकि marine biodiversity के लिए भी एक important component है इंडिया के साथ साथ, world भी oceans और coast के significance को तेजी से accept कर रहे हैं और इसी दिशा में steps भी लिये जा रहे हैं Lisbon Declaration 2022, oceans और oceanic reliefs के protection की दिशा में लिया गया एक important step है अब वो समय आ गया है जब हम अपनी coastlines की significance को समझें और इसको sustainable development के model पर utilize करने के लिए एक multi-pronged strategy अपनाएं तो आज के इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आप से ऐसे ही अगले informative वीडियो के साथ तब तक के लिए जाहें